वेल्कम बैक माई डियर स्ट्रेंट्स और वेल्कम अगेन तो दे एकलवी एजूकेशन यह वो प्लाटफॉर्म है जहां पे आपको अपनी मैथमेटिक्स की हर एक प्रोडम का सोलूशन मिलेगा जी हां मिलके ही रहेगा तो आज एक बाब फिर से हम लेके आए है 9th क्लास ICSC बोड़ वालों के लिए एक नया टॉपिक एक नही क्लास आज का टॉपिक जो हमारा है वो मैंसुरेशन 1 है ICSC Board का 9th Class का Mansuration 1 Mansuration की बात करें तो पहली बात तो मैं जड़र आपको इमायंड कवा दूँ Last Class में जो हमने पढ़ा था यानि कि Trignometry के बारे में वो हमने कुछ important questions किये थे वेरा Trignometry के I hope आप में से किसी को कोई doubt रहा नहीं होगा लेकिन अगर किसी भी student को आपके सारे doubts को हम collect करेंगे और उन सभी doubts के collection के लेकर आपके लिए एक special doubt class रखी जाएगी जिसमें आपके दिये हुए सारे doubts को proper तरीके से solve किया जाएगा ठीक तो यह थी हमारे पिसली classes के regarding information जो आपको देने हमारे लिए जरूरी थी क्योंकि आपके benefit की बात है तो आज हम क्या करेंगे आज मैं फिर से बोल रहा हूँ आज हमने mensuration को लेके आए है और mensuration एक बड़ा topic है important topic है क्यों? क्योंकि 9th और 10th class में ही जाके mensuration हमारी समपाफ्थ तिये खतम होती है तो basic जितना भी knowledge हमें mensuration को है उसको लेके लेके चलना है आज mensuration का मतलब basically मैं बता दू measurement होता है क्या होता है? measurement mensuration का मतलब होता है measurement गुड़िंग बेटा वेलकम वेलकम एक पलब एक जुकेशन पर आपका स्वागत है तो हम क्या बात कर रहे थे mensuration के बारे में तो mensuration का मतलब होता है measurement हमें जैसी मर्जी figure दी हो हमें कोई plain figure दे रखी है two dimensional की या three dimensional की two dimensional वाली figures को उनको कहते है बेटा जो दो axis पलाई करें हम basically जो पढ़ेंगे यहाँ पे two dimensional figures को study करेंगे ये two dimensional figures क्या होती है which lies on two axis कौन कौन से that are x and y ठीक है x and y पर लाई करता है तो two dimensional figures कौन सी होती है ये ऐसी figures होती है बेटा जिसमें figure जो होती है वो दो ही axis पर लाई करती है x axis और y axis जैसे कि आपने graph देखा है ये y axis होती है ये x axis होती है figure सारी की सारी यही लाई करे I am fine बेटा how are you so good to ask you question ठीक है चलो हाल चल हो गया बाचित question पर ध्यान देते है concept पर ध्यान देते है नया topic है नये जोश के साथ चलेंगे ठीक है बेटा चलिए तो ऐसी figure जो सिर्फ दो axis पर लाई करे उन्हें कहते हैं two dimensional figures आपके case में अभी हमने two dimensional figures के बारे में बात करनी है लेकिन ऐसा नहीं कि two dimension पर ही figure लाई करे three dimension में figure भी लाई करती है जैसे के हमारी eyes जैसे तो 3D version देख पाती है ठीक है तो धिरे देखर के आगे बढ़ेंगे पहले two dimension को निकले कर दिया अब two dimensional figures के अंदर कौन कौन सी figures आती है first of all आती है आपकी triangle फिर आता है आपका square फिर आता है rectangle फिर आता है आपका circle ठीक फिर आता है आपका rhombus kite quadrilateral जितने भी quadrilateral नहीं वो सब आते है यह सब figures जो होती है यह two dimensional figures होती है तो आज हम mensuration first के अंदर first of all तो mensuration की basic definition समझी कि mensuration का मतलब क्या होता है measurement हम measure करते रहेंगे नापते रहेंगे भाई two dimensional figure को measure करना है अब measurement के अंदर भी कुछ बाते होती है जो आपको ध्यान रखनी है first of all हमें सीखना है perimeter के बारे में और फिर सीखना है area के बारे में पहले हम typical knowledge of area के लेके चलेंगे फिर हम लेके चलेंगे कुछ extra area के बारे में जिसे कहते हैं surface area, total surface area, curved surface area या फिर बोलते हैं उसको lateral surface area इस सब के बाद हमें आगे भी और interesting बाते करेंगे तो बातों में time waste ना करके topic को थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं क्योंकि आज first class है तो introduction compulsory है understanding जरूरी है ठीक, चलिए तो करते हैं इसको rub अब बढ़ते हैं आगे लिजिए introduction लेके आया हुमें आपके लिए और first topic जो है हमें पढ़ना है perimeter ये perimeter क्या चीज है किसे कहते है perimeter simple language में कहा जाए जब भी कोई plain figure exist करती है जब भी कोई plain figure exist करती है तो उसकी boundaries exist करेंगी ठीक, तो plain figure की जितनी भी boundaries है उन सभी boundaries की length को अगर हम add कर दे अगर हम उसकी boundaries को length को summation कर दे उनको add कर दे तो हमें मिल जाएगा उसका perimeter क्या मिल जाएगा उसका perimeter तो यही बात है perimeter की the perimeter of the figure is the length of its boundary कोई figure है उसकी जितनी भी boundary है उस सारी boundary की जो length होगी total length of the boundary उसको कहते है perimeter अब length की बात हो रही है तो क्या units होती है length की length को किस unit मेजर करते हैं meter, centimeter, millimeter, kilometer अब length इसी मेजर करते हैं तो perimeter भी तो length है क्या हुआ अगर boundary की length है है तो length तो उसकी unit भी क्या होती है length के जैसी तो unit of the perimeter is same as the unit of length clear, बासन में है perimeter की को doubt तो नहीं चलो, एक बात देख लेते हैं figure जैसे माल लेते हैं यह एक figure है बेटा ठीक है अब figure की बात कर रहे हैं तो यह लीजिए यह है two centimeter four centimeter three centimeter one centimeter four centimeter one centimeter three centimeter two centimeter one centimeter three centimeter two centimeter and this is also three centimeter यह इस की पूरी बाउंडरी है कुछ अठपटी सी figure है पता नहीं किसका घर है किसका आलेशन घर है ठीक है तो यह आ गया अब यहां से यहां तक भी कितना one centimeter यहां से यहां भी कितना one centimeter इन सब को नाम लेता हूं A B C D E F G H I J K L M N यह सब वर्टिसेज है A B C D E F G H H I J K L M N यह सब क्या है वर्टिसेज है तो एक वर्टिस से दूसरे वर्टिक्स को जब जोइन करेंगे तो boundary मिल रही है figure की साफ दिख रहा है तो इसका perimeter क्या होगा इसका perimeter क्या होगा सब को add कर देंगे मतलब A B PLUS B N PLUS N M PLUS ML PLUS L K PLUS K J PLUS J I PLUS I H PLUS H G PLUS G F PLUS F E PLUS E D PLUS D C PLUS C यह सब वो length है जो boundary create कर रही है इस figure की तो इस सब को add कर देंगे तो मिल जाएगा हम है perimeter तो सब को हम जब add करेंगे तो net result का मिला 2 PLUS 2 4 4 PLUS 1 3 5 5 PLUS 3 8 10 13 16 17 21 21 22 23 24 27 31 तो answer आ गया 31 cm तो यहां पर सारी की सारी ओके figure visible नहीं हो रही है भाई doubt आया है तो लीजिये figure visible कर देते हैं अरे इसको erase करते हैं मेरा आसे करके कुछ figure थी ठीक है यह वर्टेस थे A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N ठीक है यहां से यहां से यहां तक measure किया तो निकला 5 cm यहां से यहां तक किया तो 2 cm यहां से यहां तक किया 6 cm यहां से यहां तक किया 4 cm यास है हा थक चिया थी सैंटमीम्टर प्रय यासर बेस्ट में तक कङूत्व दखतक यासर हा थक Cada साय थक यासर आंत तक यह सेहा थक यासर थक यह तर सल्ट टेसं तू एविक रज तल्ट टा jest ठीक है ये पूरी की पूरी figure clear है तो boundary parameter की बात कर रहे थे हम किसकी parameter की तो parameter के लिए क्या करना पड़ेगा बड़ा जितनी भी length है A B से A से लेकर B B C C SI length को यहां से लेकर यहां से लेकर यहां से लेकर इन सभी length को हम add करेंगे तो इन सभी length को add करने पे हमें एक boundary की total length मिल जाएगी ठीक है और boundary की length को बोलते है parameter तो कैसे करेंगे 2 plus 3 5 plus 2 7 plus 3 10 13 16 19 21 24 28 31 35 41 46 तो net result कितना आ गया 46 cm तो यह है तरीका parameter को find करने का parameter का मतलब होता है किसी भी plane figure की boundary की length यह हमने कोई अटपटी सी boundary ली थी किसी figure की उसकी पूरी की पूरी boundary की length निकाली तो हमें पता लग गया कि उसका parameter कितना निकला 46 cm तो parameter किसे कहते हैं I hope it is clear for you right now क्योंकि यह parameter आगे भी आता रहेगा चलता रहेगा पूरी life में ठीक है कोई doubt तो है नहीं अगर कोई doubt है तो पूछ लिजना है ठीक है बढ़ा हूँ चलिए तो parameter की बात हमने कर लिए खतम अब next क्या पढ़ना है next किसके बारे में जानना है next हमें जानना है area के बारे में भाई area कहते किसे हैं बच्चों को आस्तिक यह समझने आए कि area कहते किसे हैं area वो इलाका होता है जो कोई चीज acquire कर लेती है ऐसा space कोई चीज जो घेर लेती है घेरे हुए space को बोलते है area तो क्या है area area of the plane figure is the measure of the surface enclosed by that figure यह measurement है कैसी यह एक ऐसी measurement होती है बेजा जो कोई plane figure acquire कर रही है जितने surface पर acquire कर रही है surface पर जितने surface पर acquire कर रही है area उसे कहते हैं ठीक जैसे कि मान लेते हैं कि फिगर पर आते हैं फिर से यहां पर यह तो clear हो गया चले कोई figure है मैं बात कर रहा हूं यह से इसको रब ही कर देते हैं कुछ अच्छा नहीं लगाए है यह एक टैंक की है टैंक ठीक है यह टैंक इस च्छत पर है यह है रूफ यह है रूफ अब मैं पूछना चाहूंगा बैटा कि what is the area in the figure what is the area of टैंक टैंक का एरिया क्या होगा तको बता सकता है है कोई बताने वाला कोई बात नहीं बाता मैं clear करता हूं area वो इलाका होता है जो किसी plane figure ने किसी भी figure ने surface पे लिया हो किसी भी figure ने surface पे लिया हो अब आपको दिख रहा है यह surface यह है यह है यह जो एरिया है यह एक circle है circle एक two dimensional figure है इसने कौन सा पार्ट लिया है इसने इस roof का इतना surface को capture किया है जो red mark से show कर रहा हूँ इतने surface को उसने capture किया है ठीक है two pi rh बेटा two pi rh is curved surface area हम curved surface area की बात नहीं कर रहे है यहाँ पे पहली बात तो आपको understand कर रहा हूँ area क्या होता है formula याद रखना is very good but try to understand the concept area जो होता है वो किसी figure के दवारा surface acquire किया होता है कोई figure ने जो surface acquire कर रखी वो area है अब इस figure ने इस tank ने ये surface acquire कर रखी है roof की surface acquire कर रखी है कहाँ पे कर रखी है यह वाली तो ये जो है इसको कहेंगे area this is known as area clear तो area कहते किसे हैं ये समझ में आया की नहीं आया पहले ये जानना जरूरी है कि किसी ती इसको कहते क्या है ठीक है ये है आपका area तो ये मैंने definition आपको बताया है यहाँ पे the area of the plane figure किसी भी plane figure का area क्या है is the measure of the surface enclosed by that figure ये उस surface का measurement होता है जो उस figure ने enclosed कर रखा है घेरा हुआ है जैसे कि यहाँ पर देखो रूफ के surface को कहाँ पर घेरा है ये वाला part घेरा हुआ है घेरे वाली boundary दिख रही है ये mustard color की boundary दिख रही है ये yellow color की और उसके अंदर का जो measurement है उस अंधेरे हुए इलाके का जो measurement है red color से जो दिखा रहा है ये आपका area है तो area की से कहते हैं ये clear हुआ की नहीं हुआ अगर नहीं हुआ है तो फिर से पूछ लिजिए कोई doubt है तो clear कर देंगे I will give you 5 seconds to ask any kind of doubt Any student can ask doubt Have I किसी को doubt? अच्छा Sir, tell some more detail What kind of detail you want to ask बेटा? Detail, first of all तो हमें इतना समझना है कि area कहते किसको है जैसे कि एक diagram बना के और समझाता हूँ इसको और अब करते हैं जैसे कि एक diagram बना के और समझाता हूँ अब माल लेते हैं कि हमारा एक table है हमारा एक table है table को मैं बना रहा हूँ यह एक table है ठीक है अब मैं पूछना चाहूँगा कि what is the area acquired by a table table के area एक table के according area क्या होगा तो table के according area वो होगा जो surface उसने acquire की है जिस surface को उसने घेरा हुआ है कौँ सी surface को घेरा है देखो मैं दिखा रहा हूँ आपको red color से surface उसने क्या कर रखा है उसने यहां से लेकर यहां तक यह थीक फिर यहां से लेकर यहां तक फिर यहां से लेकर यहां तक अवर फिर इसके end points है यहां से लेकर इसके end point तक इतना part उसने क्या कर रखा है acquire कर रखा है इसने floor जो जमीन है आपकी floor उस floor के कितने area को गहरा हुआ है जी इतने area को गहरा हुआ है तो ये जो है ये part ये आपका area है इस part को जो measure करोगे बास समझे हो इस tank को थोड़ा छोटा कर देते हैं तक इस tank की वैसे confusion हो सकती है अब सही रहेगा तो यहां से लेकर यहां तक का यहां से लेकर यहां तक का और यहां से लेकर यहां तक का ये जितना उसने roof floor का जितना area उसने enclose कर रखा है एंक्लोज, फ्लोर की सरफेस को जितना उसने एंक्लोज कर रखा है उसकी मेजरमेंट को एरिया कहेंगे, बासन में आई, ठीक, तो ये टेवल है, इस टेवल ने रूफ की सरफेस का इतना एरिया एंक्लोज कर रखा है, इतना सरफेस को एंक्लोज कर रखा है, तो enclose किये हुए part को जो हम measure करेंगे तो जो हमें value मिलेगी वो हमारा area होता है clear? now area is clear to you or not if any student have any kind of doubt please ask me I will make sure that area will understand you चलिए okay now everything is clear hello beta how are you कैसे हुआ आप पढ़ाये पे ध्यान दीजिए जल्दी आया कि ये class में तो हमने कहा था कि हमने two dimensional figure की बात करनी है तो two dimensional figure के अंदर सबसे पहले किस की बात करेंगे triangle की तो हम लेके आए है area और parameter triangle का first of all triangle क्या है सबको पता है triangle एक ऐसा polygon है एक ऐसी close figure होती है जो three sides से बनी होती है कितनी sides से सिर्फ three sides से अब triangle की boundary है जिसे यहाँ पर triangle बना दिया बना दिया लीजिए ये एक triangle है a, b, c a, b, c इस triangle के vortex है vartices कह ले दे तो perimeter क्या होगा मैंने perimeter पहले बता दिया understand करवा दिया कि perimeter is the sum of all the length of boundary इसकी boundary क्या figure की ये तीनो side इसकी boundary है तो इसका perimeter क्या होगा a, b, plus b, c, plus c तीनो sides को हम add कर देंगे तो we will obtain the perimeter of the triangle clear यही तो concept है the perimeter of the triangle is the sum of three sides तीनो sides का sum निकाल लो perimeter of triangle आ गया आपके सामने perimeter of triangle का concept इसमें कोई doubt है? of course, मतलब भी नहीं है ठीक, चलिए आगे बात करते area की अब triangle के area को calculate करना आना चाहिए मैंने पहले बोला कि जब कोई figure surface acquire करती है उस acquired surface के measurement को area कहते है तो हर एक figure की acquired surface को measure करने का तरीका अलग-अलग होता है यहाँ पे हम बात कर रहे हैं triangle के तो triangle के दुआरा जो surface acquired हुई होगी उसका जो area है उसको calculate करते हैं इस formula के साथ half into base into height कौन सा formula half into base into height यह formula है basically general formula है किसी भी triangle के area को calculate करने का मतलब जितना surface उसने acquire कर रखा है उसकी measurement करने का यह simple सा formula है कैसे देखिए यहाँ पे आईए यह एक triangle है A, B, C ठीक है बड़ा A से A से एक line निकली D जो perpendicular है B, C के ठीक है AD perpendicular है B, C के ठीक है अब जो perpendicular होती है वह यह तो height होती है तो यहाँ पे here AD is height of triangle A, B, C यह जो triangle लिखा है ठीक है यह जो height लिखने का तरीका है corresponding height बात कर लो corresponding height बिल्कुर सही बात है half into, base into height बोलेंगे height मतलब corresponding height जैसे यहाँ पे इस triangle की कोई सी भी side height को resemble नहीं कर रही लेकिन एक अंदर की value है AD AD जो है जो perpendicular है B, C, K AD will act as a height ठीक है बैटा तो यह बनके AD जो है height of triangle है अब base किसे लेंगे base is that side of triangle on which height stands base triangle की वो side होती है जहाँ पे height खड़ी हो जहाँ पे height खड़ी हो height कहा है? AD is the height ठीक है AD कौन सी side पे गिर रही है या कौन सी side पे stand हो रही है साफ साफ दिख रहा है AD जो है BC वाली side पे stand हो रही है तो यहाँ पे base here जो base है वो base क्या है? BC वो base क्या है? BC clear? तो area क्या बन जाएगा? area को मैं दिखा़ता हूँ मुलैक से area बन जाएगा half into base कितना आ गया? BC और height कितनी? AD simple सा concept है अब इनकी value पता होगी तो value put कर देंगे multiply, divide करेंगे simple answer आ जाएगा clear बात? कोई doubt है इसमें तो बूछिए तो किस side को हम base लेंगे और कैसी height होती है ये हमें समझ में आ जाना चाहिए क्योंकि कई बच्चे करते हैं height कोई और ली है और height के according जो base होनी चाहिए वो base ने ली, कोई और से side ले ली ऐसा नहीं होता जो height होती है उस height के according ही base decide होता है जिस side पे height बनेगी उस side को ही बोलते हैं base पुरा concept आपके सामने है अगर किसी बच्चे को जड़ा सा भी doubt हो तो पूछ लीजिए no problem at all because I am here to clear your doubt I will give you 5 seconds to ask the doubt so anyone have a doubt किसी के पास कोई doubt है भाई बताईए no doubt good लेगन अगर फिर भी किसी कोई doubt है तो please hesitate मत कीजिए पूछ लीजिए चलिए तो ये concept सा सारा का सारा area का एक बात ध्यान रखना है मेटा क्योंकि length की unit जो होती है meter, centimeter बगारा होती है perimeter की unit भी meter, centimeter बगारा होती है area की unit जो होती है क्योंकि वो side, दो side मेट बेंट कर रहा है जिसे triangle पे किस पेट बेंट कर रहा है base और height पे दोनों ही आपस में किसम है multiply में है base की unit भी होगी height की भी unit होगी तो जब multiply होंगे तो unit का square हो जाता है इसलिए जो area का ऐसा unit होती है is in square जो area होता है area की जो unit होती है वो square में होती है ठीक, that is centimeter square meter का square kilometer का square square में क्यों होती है ये भी आपको clear हो गया क्योंकि sides आपस है multiply होती है और जब दो unit by same unit है जब base same होता है और same base वाले जब multiply होते है तो power add होती है clear? यहां तक पासन में आ गई? good तो unit clear होगी? ठीक है? तो हम के करेंगे unit का square लिखते हैं तो what is the unit of area? it is the square of the unit meter square, centimeter square, millimeter square decimeter square, decimeter square जो भी measurement की unit लखी होसने बेटा अगर ad जो है वो bc के perpendicular नहीं है तो bc is not base क्योंकि हमारे पस height अबे पता ही नहीं है triangle की जो height होती है वो perpendicular होती है ये बास समझिए ठीक है? तो height हमें confirm नहीं है तो base भी confirm नहीं है क्योंकि जिस side पर height गिरेगी वो side आपका base होता है clear? बासन में आई अब ये? अगर फिर कोई डाउड़े तो पूछ लीजिए चलिए अब हमने types of triangle पड़े है equilateral triangle, scalene triangle, isosceles triangle, right angle triangle उन सबका area निकालने का concept वह सिंपल होता है हम बात कर रहे है equilateral triangle की equilateral triangle के अंदर हम हाइट हूट का चक्करी खतम कर देते है हम simple सा logic लगाते है equilateral triangle का simple एक formula दे रखा है कि क्या होता है ये देखिए अगर मैं इसको ढंक से लिखूँ तो ये होता है root 3 by 4 into side का square simple sober formula है equilateral triangle के area को calculate करने का root 3 by 4 side का square अब ये formula कैसे आया है इसका logic थोड़ा लंबा है अभी time हमाई पास थोड़ा limited है तो आज तो इस समझनी पाएंगे अगर आपको जानना है तो बता दीजिएगा next live class में पूरा process समझा दूँगा कि root 3 by 4 into side का square ये formula derive कैसे हुआ half into base into height से ठीक है तो ये होता है root 3 by 4 into side का square this is the area for equilateral triangle clear जैसे हमने equilateral triangle का area का formula पढ़ लिया root 3 by 4 side का square वैसे ही आएसे से लेस triangle का भी एक simple सा formula हमने लिखा है वो है देखिए आपके सामने ये पूरी के पूरी value root में होती है ठीक है तो formula क्या है 1 by 4 into b plus under root plus नहीं multiply under root 4a का square minus b का square जहां पे जो आपका a है a a जो है वो equal sides की length होती है और b जो है वो base की length होती है बेटा please don't take tension अभी हम सिर्फ introduction कर रहे हैं चीजों को समझ रहे हैं हर चीज को सान रहे हैं question जैसे आएंगे question जैसे आएंगे वैसे हम समनना चालो कर देंगे सब concept को hero's formula की बात कर रहे हैं hero's formula मेरा इसके अगला topic है ठीक है तो ये बात समझे area of equal triangle निकालने का particular formula ये है area of isolis triangle का particular formula ये है isosolis triangle किसे कहते हैं isosolis triangle वो होते हैं जिनकी दो sides equal होती हैं यहाँ पे जो दो equal sides हैं उनकी length को मैं a लेके चल रहा हूँ और बाकी जो rest of दो sides जो equal length की है उनसे decide हो जाएगा height के बारे में बाकी बचकी तीसरी side जो unequal है बाकी दो के वो तीसरी side आपकी base का काम करती है तो वही बात मैंने यहाँ पे समझाई है कि formula जो होता है isosolis triangle के area निकालने का 1 by 4 into B into under root 4 A square minus B square A is the length of equal sides and B is the length of base that is the remaining side of the isosolis triangle तो यह particular formula है clear अब बात करते हैं hereons formula की hereons formula एक ऐसा hero वाला formula है भाई कि triangle जैसा मर्जी हो right angle, triangle, scaling, isosolis, equilateral जैसा मर्जी triangle हो जाए हम उसके triangle को उस triangle के particular area को calculate कर सकते है एक simple hereon formula से ठीक, hereon formula होता क्या है मावास introduce करने जा रहा हूँ hereon formula जो होता है एक simple formula होता है, क्या होता है देखिए area जो था triangle का वो होता है under root में s into s minus a into s minus b into s minus c चीक, a, b और c क्या है a, b और c ये तीनो ही उस triangle की तीन साइट्स के measurements होते है यहाँ भी लिखा है a, b, c are the three sides of triangle a, b, c जो है triangle की तीनो साइट्स के measurement है ठीक, तो s क्या है s को बोलते है semi perimeter इसको बोलते है semi perimeter semi perimeter का मतलब perimeter का half तो s क्या होगा perimeter by two perimeter क्या होता है triangle का? sum of three sides अब इस triangle की sides कौन सी है? a, b और c तो इन तिनों का sum a plus b plus c divided by two यही मैंने यहाँ पर लिखा है तो आज हमने introduce कर दिया भहुत साइच चीजों को introduction करने के बाद next class यानि कि tomorrow we will going to explore more about area and about hero's formula regarding to the area of triangle आज की class को आप introduction की तरह लीजिए हर चीज़ को समझे जानिए अगर किसी concept में कोई doubt है तो पूछ लीजिए till then please take care and goodbye घट लीजे लीज लीजाए जैजे झापको भीजे लीज़े ज़ए